uttarakhand में पंचायत चुनावों का बिगुल बज चुका है। हरिद्वार जिले को छोड़कर राज्य के बाकी 12 जिलों के त्रिस्तरीय पंचायत दरअसल चुनावों में तीन चरणों में चुनाव होने हैं। इसी को लेकर R9 TV की संवाददाता भावना अरोड़ा ने uttarakhand बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट से खास बातचीत की।
uttarakhand में एक बार फिर से पंचायती चुनाव और उपचुनावों का बिगुल बज चुका है। इसको लेकर ज्यादा बातचीत करेंगे। फिलहाल मेरे साथ मौजूद है uttarakhand के प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट जी। सर, देखा जाए तो लगातार चुनाव हो रहे हैं, ऐसे में पंचायती राज के चुनाव स्टार्ट हो चुके हैं। uttarakhand के लिहाज से अगर मैं समझने की कोशिश करूँ तो कितना इम्पैक्ट देख रहे हैं पंचायती राज में आप अपना?
हम त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में भारी विजय हासिल करने जा रहे हैं, क्योंकि जो लोगों का रुख है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है।
चलिए, ये तो चुनाव की रही बात। अब एक बार uttarakhand की एक बार फिर से बात कर ली जाए, पूर्व मुख्यमंत्री जो है उनकी थोड़ी सी हालत नासाज जो है नजर आ रही है। ऐसे में पहले सीबीआई का शिकंजा भी कसा जा चुका है, कोर्ट की तरफ से थोड़ा सा जो है उनको आराम मिल गया है। ऐसे में जो मुद्दा लगातार उनको लेकर खींचा जा रहा है, आपको लगता है कि कोर्ट की तरफ से नकेल कसी जाएगी इसको लेकर, क्योंकि विपक्ष लगातार इसको लेकर जो है बहुत साथ नजर आ रहा है, अगेंस्ट भी नजर आ रहा है अगर हम देखें तो?
देखिए, अस्वस्थ है हमारे बड़े भाई साहब, तो मैं प्रभु से उनके शीघ्र स्वास्थ्य की कामना करता हूं। हमने अपनी तरफ से कहीं भी कभी भी भारतीय जनता पार्टी, यानी कि हमने का मतलब भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी कोई भी उनके खिलाफ न तो एफआईआर की है, न सीबीआई के लिए अपनी संस्तुति दी है। जो बार-बार कांग्रेस की तरफ से और उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी उनको जेल में डालना चाहती है, वो एक सहानुभूति बटोरने का तरीका है। क्योंकि ये तो महामहिम राज्यपाल जब राष्ट्रपति शासन लगा था, उनके जो एक स्टिंग ऑपरेशन हुए थे दो तीन, तो उसमें जो उन्होंने कथन किया था कि मैं पाँच-पाँच करोड़ रुपए हर विधायक को दे दूंगा और मंत्रियों की तरफ से आंखें मूंद लूंगा, चाहे वो 30, 40, 50 करोड़ रुपए जो कमाना चाहे कमा लें, उस कथन पर सीबीआई इंक्वायरी महामहिम राष्ट्र, राज्यपाल महोदय ने संस्तुत की थी। बाद में हरीश रावत जी की सरकार जब पुनर्जीवित हो गई थी, राष्ट्रपति शासन हट गया था, तो अपनी ही कैबिनेट से उन्होंने अपने खिलाफ जो सीबीआई इंक्वायरी हुई थी उसे खारिज कर दिया था, हटा दिया था। तो माननीय न्यायालय में कोई बंधु गए थे, तो माननीय न्यायालय ने भी माना कि वो अपने खिलाफ किसी भी मामले को स्वयं नहीं हटा सकते हैं। ये मामला इस प्रकार से न्यायालय में है, जो मामला सब जुडिस है उसके बारे में बोलना उचित नहीं है, परंतु भारतीय जनता पार्टी को न तो हरीश रावत जी के खिलाफ उन्होंने कोई कार्रवाई की है, न सीबीआई इंक्वायरी के लिए कहा है, और न उनको, हम लोगों को, भारतीय जनता पार्टी वालों को कहीं से कहीं तक कोई इंटरेस्ट भी नहीं है इस केस में। ये तो न्याय का मामला है, साक्ष्यों का मामला है, जैसे साक्ष्य आएंगे उसके आधार पर कार्रवाई होती होती है, चाहे कोई भी व्यक्ति को ना हो।
R9 TV से खास बात करने के लिए तो ये थे हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट, जिनका साफ तौर पर कहना है कि हरीश रावत से जुड़े मुद्दे पर बीजेपी का कोई लेना देना नहीं है। ये सीधे मामले को अगर हम समझे तो सिर्फ और सिर्फ ये न्यायालय से ही सिमटा हुआ मामला नजर आ रहा है। कैमरा पर्सन विवेक के साथ मैं भावना, R9 TV, Delhi.